दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी कुल में। आज है 15 November 2022 और आज के दिन से करंट अफेयर के जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। वीडियो के लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका वो कमेंट बॉक्स में देना है। आज के करंट अफेयर के PDF फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। PDF आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर की PDF फाइल मिल जाएगी। और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नीरज चोपड़ा किस देश के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं? तो अभी नीरज चोपड़ा ये स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। आप इसमें भी देखिए, ये हैं नीरज चोपड़ा और अभी हाल ही में ये स्विट्जरलैंड के मैत्री एम्बेसडर यानी फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं। अब ये ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड प्रश्न है, तो अभी पिंटोला के ब्रांड एम्बेसडर सूर्य कुमार यादव बने थे, बोरो प्लस क्रीम के ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार बने थे, हीरो मोटोकॉर्प के रामचरण बने थे, स्केचर्स इंडिया के कृति सेनन बनी थी, नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर युवराज सिंह बने थे, गल्फ ऑयल के ब्रांड एम्बेसडर स्मृति मंधाना बनी थी, वालकारू के अजय देवगन बने थे, ओमारा डेटस के अमिताभ बच्चन बने थे, बंधन बैंक के सौरभ गांगुली बने थे और अभी हाल ही में बायजूस के पहला वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर लियोन मेसी बने थे। तो इतने आप रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर के बारे में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर आई एल किस राज्य में भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित करेगा? तो अभी आर आई एल यानी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ये तमिलनाडु में भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित करेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये रिलायंस करेगा, तो रिलायंस की स्थापना कब हुई थी? 8 मई 1973 में। रिलायंस के संस्थापक कौन है? धीरूभाई अंबानी। आप इस में देखिए, ये हैं धीरूभाई अंबानी। और रिलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और वर्तमान में रिलायंस के अध्यक्ष और एमडी कौन है? मुकेश अंबानी। आप इसमें जो देखिए, ये हैं मुकेश अंबानी जो कि धीरूभाई अंबानी के बेटे हैं। और ये है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रतिष्ठित राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज यानी एनडीसी ने स्कॉल ऑफ हॉनर से किसे सम्मानित किया है?
तो अभी वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल। इनको राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज ने स्कॉल ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इसमें देखिए, ये हैं अजीत डोभाल और ये वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है और इन्हीं को राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज ने स्कॉल ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दवाओं पर बार कोड को छापने को अनिवार्य किया है? तो अभी केंद्र सरकार ने दवाओं पर बार कोड को छापने को अनिवार्य किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, केंद्र सरकार ने लगभग 300 दवाइयों पर बार कोड छापने को अनिवार्य किया है। अब ऐसा किया क्यों है? तो नकली दवाओं को बाजार में आने से रोकने के लिए केंद्र सरकार ने दवाओं पर बार कोड छापना अनिवार्य किया है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस देश ने 2027 तक ब्याज मुक्त बैंक व्यवस्था लागू करने की घोषणा की है? तो अभी पाकिस्तान ने 2027 तक ब्याज मुक्त बैंक व्यवस्था लागू करने की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, और इसकी घोषणा पाकिस्तान के वित्त मंत्री इसहाक डार ने की है। अब पाकिस्तान ने की है तो आप इस मैप में देखिए, ये है पाकिस्तान और ये है पाकिस्तान का फ्लैग। अच्छा दोस्तों, पाकिस्तान और अफगानिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? डूरंड लाइन। ऐसे ही पाकिस्तान और इंडिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Red Cliff line. इन दोनों क्वेश्चन को भी आप याद रखिएगा। अब पाकिस्तान, तो पाकिस्तान की राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की करेंसी क्या नाम है? पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान की राजभाषा क्या है? उर्दू। पाकिस्तान की संसद क्या नाम है? National assembly. और वर्तमान में पाकिस्तान के राष्ट्रपति कौन है? आरिफ अलवी। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? शहबाज शरीफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गरीब पिछड़े वर्गों के आरक्षण को 77% तक बढ़ाने के लिए किस राज्य में विधेयक पारित किया गया है? तो अभी झारखंड में गरीब पिछड़े वर्गों के आरक्षण को 77% तक बढ़ाने के लिए विधेयक पारित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये विधेयक झारखंड में पारित किया गया है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है झारखंड। अच्छा, झारखंड उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार और वेस्ट बंगाल, इन राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। झारखंड का गठन कब हुआ? 15 November 2000, यानी आज झारखंड का स्थापना दिवस मनाया जाएगा।
और झारखंड में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? चौदह सीटें हैं। राज्यसभा की छः सीटें हैं और विधानसभा की इक्यासी सीटें हैं। और झारखंड में कुल चौबीस जिले हैं। वर्तमान में झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? श्री हेमंत सोरेन। राज्यपाल कौन है? श्री रमेश बेस। और मुख्य न्यायाधीश कौन है? डॉक्टर रवि रंजन। अच्छा, झारखंड का राजकीय पशु क्या है? हाथी। राजकीय पक्षी क्या है? कोयल। राजकीय वृक्ष क्या है? साल। राजकीय मिठाई क्या है? दिदोरी। और राजकीय पुष्प यानी फूल क्या है? पलाश। झारखंड में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बेतला नेशनल पार्क है और पलामू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। झारखंड के कौन कौन से फेमस डांस हैं? छऊ, पाइका, कमरा, सोरई, संताल, झूमर, भजा और सरहुल। झारखंड में हजारीबाग झील है, राजा तालाब है और तोप चाची झील है। तो इतनी जानकारी आप झारखंड के बारे में याद रखिएगा। और आज झारखंड का स्थापना दिवस है, इसे भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका के कैलिफोर्निया विधानसभा के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय मूल की सिख महिला कौन बनी है? तो अभी डॉक्टर जसमीत कौर बैंस ये अमेरिका के कैलिफोर्निया विधानसभा के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय मूल की सिख महिला बनी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इसमें से देखिए, ये है डॉक्टर जसमीत कौर बैंस और ये अमेरिका के कैलिफोर्निया विधानसभा के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय मूल की सिख महिला बनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फसाई ने किस रेलवे स्टेशन को फोर स्टार रेटिंग के साथ ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया है? तो अभी भोपाल रेलवे स्टेशन को फसाई ने फोर स्टार रेटिंग के साथ ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब सम्मानित फसाई ने किया है तो फसाई का फुल फॉर्म क्या होता है? Food safety and standards authority of India. Hindi में इसे भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण कहते हैं। फसाई की स्थापना कब हुई? पाँच सितंबर 2008 में। फसाई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और वर्तमान में फसाई के अध्यक्ष कौन है? राजेश भूषण। और वर्तमान में सीईओ कौन है? एस गोपाल कृष्णन। और ये है फसाई का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन ने एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो अभी भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन ने 75 किलोग्राम वर्ग में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं लवलीना बोरगोहेन और इन्होंने 75 किलोग्राम वर्ग में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में स्लोवेनिया देश की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है?
तो अभी नताशा पर्क मोसर ये स्लोवेनिया देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे एक नाम लिखा हुआ है जॉर्जिया मेलोनी, ये किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी? तो ये इटली देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी। तो आप इन दोनों के बारे में याद रखिएगा। आप इसी में देखिए, ये है नताशा पर्क मूसर जो कि अभी हाल ही में स्लोवेनिया देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। अब ये स्लोवेनिया देश की बनी है। तो आप इस इमेज में देखिए, ये है स्लोवेनिया और ये है स्लोवेनिया का फ्लैग। स्लोवेनिया की राजधानी क्या है? जुब्लजाना। क्या है? जुब्लजाना। स्लोवेनिया की करेंसी क्या नाम है? यूरो। स्लोवेनिया की राजभाषा क्या है? स्लोवेनियाई। स्लोवेनिया की संसद के नाम है नेशनल असेंबली। और वर्तमान में स्लोवेनिया के राष्ट्रपति तो यही बन गई हैं नताशा पर्क मूसर। अच्छा, स्लोवेनिया के प्रधानमंत्री कौन है? रॉबर्ट गोलोब। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं रॉबर्ट गोलोब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मूडीज ने 2022 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि का अनुमान घटाकर कितने प्रतिशत किया है? तो अभी मूडीज ने 2022 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि का अनुमान 7.7 प्रतिशत से घटाकर 7 परसेंट किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेले का आयोजन किया है? तो अभी अरुणाचल प्रदेश में भारतीय सेना ने वालोंग मेले का आयोजन किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब इस मेले का आयोजन भारतीय सेना ने किया है। तो भारतीय सेना की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में। भारतीय सेना का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज पांडे। अच्छा, सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। और भारतीय सेना का आदर्श वाक्य यानी मोटो क्या है? सेवा परमो धर्म। और ये है भारतीय सेना का लोगो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में कब विश्व मधुमेह दिवस 2022 मनाया गया है? तो अभी 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस 2022 मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब ये विश्व मधुमेह दिवस यानी वर्ल्ड डायबिटीज़ डे ये मनाया क्यों जाता है? तो वैश्विक स्तर पर लोगों को मधुमेह यानी डायबिटीज़ के बारे में जागरूक करने व इसके उपचार, निदान तथा देखभाल के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से हर साल 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। और 2022 के लिए विश्व मधुमेह दिवस की थीम है access to diabetes education. Hindi में इसे मधुमेह शिक्षा तक पहुंच कहेंगे।
अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी मैंने आपको कल बताया था कि तेरह नवंबर को विश्व दयालुता दिवस मनाया गया है, बारह नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस मनाया गया है, ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया है, दस नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस और विश्व उपयोगिता दिवस मनाया गया है, नौ नवंबर को उत्तराखंड का स्थापना दिवस और राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया है, आठ नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस और गुरु नानक देव की पाँच सौ बावनवीं जयंती मनाई गई है, सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस और शिशु संरक्षण दिवस मनाया गया है, पाँच नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया है, दो नवंबर को International Day to End Impunity for Crime Against Journalist मनाया गया है और एक नवंबर को सात भारतीय राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश इन्होंने अपना स्थापना दिवस मनाया है और एक नवंबर को ही सभी संत दिवस और विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। तो इतने आप नवंबर महीने के इम्पोर्टेंट डे सीरियल से याद रखिएगा। और अब बारी है लास्ट वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर की। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे पूछा था हाल ही में आईपीपीबी यानी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने कहां पर भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर आयोजित किया है? तो अभी आईपीपीबी ने जम्मू कश्मीर में भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर आयोजित किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारतीय नौसेना की सोनार सिस्टम के लिए कोच्चि में परीक्षण और मूल्यांकन फैसिलिटी शुरू की है? ये हैं चार ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन से जो भी एक राइट आंसर होगा उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे और इसका आंसर आप डिटेल में लिखेंगे। जैसे इनमें से किसी एक का भी आंसर होगा उसका आप स्थापना दिवस, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, उसके अध्यक्ष कौन है, तो ये सारी डिटेल्स आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएगा और इस वीडियो को हर जगह ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा। आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा। और इस वीडियो के PDF फाइल आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन और हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि daily current affairs के वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाए।